हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों, अगर किसी भाई या बहन को पथरी की शिकायत है और पथरी मूत्राशय में है, मूत्राशय मीन आपका जो Urine ब्लैडर है, Urine ब्लैडर में अगर पथरी है तो आप घर पे क्या देसी नुस्खा अपना सकते हैं जो कि अपने आप गलकर कटकर बाहर निकल जाए मूत्र मार्ग से। नुस्खा आपने जामुन से करना है। जामुन के फल का प्रयोग भी करना है और जामुन के पत्तों का प्रयोग भी करना है। पहले प्रयोग में आप पके हुए जामुन का जो फल होता है, डेली आपने जामुन खानी है, सेंधा नमक उसमें डालकर। खाना खाने के बाद ये खाएं आप। अगर 20 दिन तक आप लगातार जामुन खाते हो खाना खाने के बाद, तो आपकी पथरी गलकर बाहर निकल जाएगी मूत्र मार्ग से। इससे मूत्र का वेग भी बढ़ेगा, मूत्र ज़्यादा प्रवाहित होगा और आपकी पथरी जो है कट कट कर बाहर निकलने लगेगी। इसके साथ में आपने एक प्रयोग और करना है, जल का अधिक सेवन करना है। और जामुन की जो मात्राएं हैं वो कम से कम आप प्रतिदिन 200 ग्राम तो ज़रूर खाएं। दूसरा जो प्रयोग होना है वो जामुन की पत्तियों से होना है। जामुन की कोमल कोमल 15 से 20 पत्तियां लें आप और एक लीटर जल में उसको पकाना शुरू करें। उसके ऊपर से दो से तीन जो काली मिर्च होती हैं उनको पीस कर भी उसमें पानी में डाल दें। अब उसको उबलने दें और जब वो आधा शेष रह जाए, यानी कि आधा लीटर पानी रह जाए, तब उसको उतार कर गुनगुना गुनगुना उसको पिएं। यह प्रयोग आपने प्रतिदिन करना है महीने भर तक। इस प्रयोग से आपके जो मूत्राशय में जो पथरी के टुकड़े हैं, आपके Urine ब्लैडर में जो टुकड़े हैं, किडनी में भी हैं, वो भी आपके बाहर निकलकर आपका जो मूत्र का प्रवाह है वो दुरुस्त होगा, साफ होगा, सही होगा। तो अगर मेरे किसी भाई बहन को पथरी की समस्या है, किडनी में है या Urine ब्लैडर में है, तो आप ये प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपको पूरा पूरा लाभ मिलेगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये छोटा सा देसी घरेलू नुस्खा आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा पथरी के विषय में। आप इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और भी ऐसे देसी घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।